आज मैं आपको इस वीडियो में ये दिखाऊँगा और ये बताऊँगा कि कन्नौज में असली गुलाब जल, इत्र और परफ्यूम कैसे बनाया जाता है और इसका क्या प्रोसेस होता है, कैसे ये दुकान तक जाता है और फिर आपके हाथों में आता है। इसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ कन्नौज की द परफ्यूम सिटीज़ की फैक्ट्रियों के अंदर। ये डेग खाने हैं जहाँ पे डेगें रखी होती हैं। जो आप बर्तन देख रहे हैं बड़े बड़े इन्हें डेग कहा जाता है। इनमें बाय हैंड गुलाबों और जिनका भी इत्र या परफ्यूम निकालना होता है, उन्हें तोड़ा जाता है। जैसे मेहंदी के फूल, गुलाब के फूल, फिर इन्हें छाँटा जाता है। उसके बाद इन्हें फैक्ट्री में ले जाया जाता है और डेगों में भर दिया जाता है और फिर इसमें रेशियो के हिसाब से वाटर ऐड कर दिया जाता है। इसमें स्टीम बहुत तेज़ बनती है, इसलिए इस डेग को सील किया जाता है। इसको सील करने के लिए मट्टी और रुई को एक साथ कूट लिया जाता है और उसके बाद इसे डेग के चारों ओर लपेट दिया जाता है, जिससे इसकी भाप और ऑयल बाहर ना निकले और उसके बाद उसके नीचे आग लगा दी जाती है। ये जो आप देख रहे हैं, ये पाइप अंदर से पूरा खोखला होता है, जिसे डेग में जोड़ दिया जाता है और इस पाइप को चोंगा कहा जाता है और इस चोंगे को भपके नाम के बर्तन में जोड़ दिया जाता है और उस भपके को ठंडे पानी में डुबो दिया जाता है, जिससे जो भाप आ रही है अंदर से वो इसमें आके ठंडी हो जाए और लिक्विड फॉर्म में आ जाए। और इस प्रोसेस को बार बार रिपीट किया जाता है जब तक आपके फ्लावर्स में से ऑयल निकलना बंद ना हो जाए और फिर लास्ट में आपका प्योर ऑयल निकल के आ जाता है। ये जो आप देख रहे हैं, ये केवड़ा का फूल है जो उड़ीसा के कोस्टल एरिया के गंजाम डिस्ट्रिक्ट में ही पाया जाता है, बाकी पूरी दुनिया में नहीं पाया जाता है। इसमें से केवड़ा जल और ऑयल निकाला जाता है और इसको बनाने का सेम प्रोसेस होता है। इसे फैक्ट्री में बनाया जाता है, मज़दूरों की मदद से इसे डेग में भर दिया जाता है और रेशियो के हिसाब से इसमें वाटर भी ऐड कर दिया जाता है और फिर उसके बाद इसे वैसे ही सील कर दिया जाता है चारों तरफ से, ताकि कुछ भी लीक ना हो और नीचे आग लगा दी जाती है और भपके की मदद से ऑयल और वाटर को निकाल लिया जाता है और फिर दोनों को अलग करा जाता है। जो ऑयल होता है उसे इत्र बनाने में यूज़ किया जाता है और जो वाटर बचता है उसे केवड़ा जल के रूप में यूज़ किया जाता है, जिसे खाने में डाल के यूज़ किया जाता है, जो खाने का टेस्ट बढ़ा देता है। ये सिर्फ उड़ीसा में पाया जाता है और दुनिया में बहुत कम पाया जाता है, इसलिए मार्केट में फेक केवड़ा जल, मिलावटी केवड़ा जल बेचा जाता है। एक ओरिजिनल केवड़ा जल की पहचान ये होती है कि जब आप उसे कांच की बोतल में रख देंगे तब कुछ दिनों बाद उसमें जो केवड़ा जल के पार्टिकल्स हैं वो इकट्ठा होना शुरू हो जाएंगे और आपको उसमें एक रेशा बनता हुआ दिखेगा। इससे पहले मैंने आपको जो अभी गुलाब जल बनने का प्रोसेस दिखाया था, तो गुलाब जल का भी वही तरीका होता है पता लगाने का कि ये गुलाब जल ओरिजिनल है या नहीं। जो भी ओरिजिनल गुलाब जल और केवड़ा जल खरीदना चाहता है वो मेरे WhatsApp number double nine double one double eight one zero four two पर कॉन्टैक्ट कर सकता है। ये मेरे पास 200 मिलीलीटर के पैक से लेकर 5 लीटर के पैक तक अवेलेबल है।
हमारी शॉप का एड्रेस है एस डिस्काउंट बाज़ार, सेक्टर पंद्रह, वसुंधरा, गाज़ियाबाद, इंडिया। और जानकारी जानने के लिए हमारे WhatsApp number double nine double one double eight one zero four two पर कांटेक्ट करें।